पिछले 26 दिनों से जारी कॉंग्रेस उपाद द्यक्ष राहुल गांधी का किसान यात्रा गुर्वार को दिली के जनतर मंतर पर खत्म हो गया इस मौके पर उत्राखंड के मुख्योंतरी हरिश रावत भी जनतर मंतर पर मौझूद थे हरिश रावत की माने तो राहुल गांधी के इस यात्रा से किसानों का फायदा होगा हरिश रावत से खास बाचीत की नेशनल वाइस समबादता अविनाश सिंग ने मेरट से लेकर डिली तक राहुल गांधी का रोडशो निकला जहां पर जगा जगा राहुल गांधी का जोर्दार स्वागत किया गया इसका पूरे देश में लाब में लेका और सबसे बड़ी बात है किसान को और खेती को लाब में लेका पिसले दो सालू में जो खेती का एजंडा है जो किसान का एजंडा है वो पीछे चला गया वो प्रिसमों में चला गया और लोग आगे-आगे उनकी चर्शाएं होने लगी लेकिन जिसकी चर्चा होनी चाहिए थी जो किसान हमारा बैकबोन है उसकी चर्चा गाइब हो गई और राज्यू में भी हम परिशान हैं क्योंकि जो किर्शी छेत की बुनियादी आवस्केताएं थी उनके धन में कमी होती जा रही थी तो राहूल गांधी जी ने किसान के सवाल उठाए और कर्ज का सवाल उठाया और दूसरे सवाल उठाए और मुझे पूरा भरोशा है कि इन सवालों के आगे आने से अब जो है सरकार के उपर दबाव बड़ेगा उस कदम उठाने पड़ें सब लोग चाहते है यह ने प्रियंका जी को करना है को कि बहुत सारी बाते होती है और वो सक्री राजनीती में है चुनाओं लडाती है अमेठी राइवरेली का काम भी देखती है और काम भी देखती है ऐसा नहीं है कि वो सक्री राजनीती में नहीं है तो राहूल गांधी ने किसान यात्रा निकाली दिवरिया से दिल्ली तक कॉंग्रेस इस पूरी यात्रा को अब काफी सफल बता रहे है और कॉंग्रेस का ये भी कहना है कि अगले विधान सभाच उनाव में यूपी में इस यात्रा की वज़ा से कॉंग्रेस को बहुत बड़ा लाह मिलने वाला है कैमरा में सुरेंद्र रावत के साथ हमिनाश सिंग नेशनल वायस दिल ले चाहन